नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। हम ना तुम्हें खोना चाहते हैं, ना तुम्हारी यादों में रोना चाहते हैं, बस तुम्हारा साथ मिले हमें हर पल, बस इतनी सी बात तुमसे कहना चाहते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी बधाइयाँ हो और गुड विशेस हो। तो चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं। तारीफ निकालने वालों से ज्यादा गलतियां निकालने वालों को सीरियस लीजिए। आज जो दर्द सह रहे हो वो जो है कल आपकी ताकत बनेगी। याद रखिए कि पुरानी आदतें नए रास्ते नहीं खोलती। कितना अच्छा हो जब आप अपने माइंड को इतना ट्रेन कर दो कि जब भी कोई आपको कुछ भी कह दे तो आपको बुरा ना लगे। वहां आप साइलेंट रहें, क्योंकि कई बार चुप रहना ही सबसे बड़ा जवाब होता है। इंसान सफल तब होता है जब वो दुनिया को नहीं बल्कि खुद को बदलना शुरू कर देता है। इंसान सफल तो तब होता है जब हर इंसान में पॉजिटिव साइड देखना शुरू करता है। हम सब बड़े होते ही कुचल देते हैं पैरों तले अपने बचपन को, लेकिन कुछ लोग इसे अपने अंदर जिंदा रखते हैं। अपने जीवन के सारे दिन एक कैदी की तरह गुजारने से अच्छा है कि आजादी के लिए लड़ते हुए मर जाओ। जो खिलाड़ी है उसी को पता है कि वो कितनी बार फेल हुआ है। ऑडियंस को उसकी आखिरी कोशिश ही नजर आती है जो उसकी काम कर गई। जो शेर जितना जख्मी होता है वो उतने ही भड़क के साथ वापिस आता है। इतने आसान मत बनो कि कोई भी आपको जान सके। उन्हें जोर लगाने दो ये समझने के लिए कि आप दरअसल क्या हो। एक जिंदा इंसान ही ये बात बिना डरे बोल सकता है कि मेरी जिंदगी में कितने ही दुख, कितने ही स्ट्रगल आए, मैं उन सब परेशानियों का सामना करने के लिए तैयार हूं, क्योंकि जीवन एक परिश्रम है। अगर आप सूर्य की तरह चमकना चाहते हो तो पहले सूर्य की तरह तपिए। अब्राहम लिंकन कहते हैं कि मैं धीरे चलता हूं लेकिन कभी भी पीछे नहीं मुड़ता।
सबसे पहले जो है आज आपके लिए जो भाग्यशाली रंग है, लकी कलर, वो ऑरेंज बन रहा है और जो लकी नंबर है वो नंबर पाँच बनने वाला है। आज आपको बहुत सारी गलत जानकारी मिलने वाली है, इसलिए औरों की सुनने और मानने की बजाय अपने आप सोच समझकर फैसला लेना ज़्यादा आपके लिए बढ़िया और ठीक रहेगा। अपने तरीके और अपने नज़रिए के आधार पर देखेंगे तो बिल्कुल ठीक फैसला ले पाएंगे आप। आपकी बहु प्रतीक्षित जो छुट्टी है जल्दी ही आपको मिल सकती है, जिसका आपको इंतज़ार था।
काम की शुरुआत करते समय आपके अंदर पॉजिटिविटी काफ़ी बढ़िया रहेगी, फिर भी काम से रिलेटेड डर भी उतना ही रहेगा। आप अपनी क्षमता का पूरा इस्तेमाल करके परिस्थिति को काबू में लाने की कोशिश ज़रूर कीजिएगा और आपके द्वारा की जाएगी। अपने अनुभव और ज्ञान को उचित जो है वो आपको उपयोग ज़रूर करना चाहिए। व्यस्तता के बावजूद मित्रों और रिश्तेदारों के लिए भी समय बहुत बढ़िया है, निकाल लेंगे। किसी की परेशानी में उसकी मदद करना आज आपको दिल से खुशी दे सकता है, इसलिए आप सब भी हमेशा दूसरों की मदद हित से कीजिएगा। इस समय प्रॉपर्टी की वजह से लोन लेने से ऐसी स्थितियां भी बनती नजर आ रही हैं, लेकिन ऐसा करना आपके लिए फ़ायदेमंद ही रहेगा। कोई अप्रिय समाचार भी मिल सकता है जिसकी वजह से मन काफ़ी परेशान रहेगा। कोई काम अनुकूल तरीके से अगर ना हो पाएगा तो उसके लिए आपको जो है अपने किसी भरोसेमंद इंसान या मित्र की सलाह अवश्य लें। युवाओं को अपने कार्य पर ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत हो सकती है, तो ज़रूर ध्यान देना चाहिए आपको आज के दिन के लिए। अपनी आर्थिक परिस्थितियों को सुधारना आपका एकमात्र लक्ष्य बना रहेगा, जिसके लिए आप प्रयत्न योग्य दिशा में करेंगे। अपने काम से रिलेटेड पूरी जानकारी आपको है, केवल पर्सनल दायरे से बाहर निकलकर और आलस से दूर रहकर मेहनत और प्रयत्न करने की ज़रूरत है आपको। बाकी सब कुछ ठीक रहने वाला है। अगर आप ऐसा करेंगे तो बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं आपको। साथ ही में आज व्यक्तित्व में निखार भी रहेगा और किसी प्रोजेक्ट की प्रेजेंटेशन में प्रशंसाएं भी मिल सकती है। टेंट हाउस और मैरिज हाउस वालों को लाभ का अवसर भी मिलता हुआ नजर आएगा। धीरे धीरे परिवार में जो है उचित व्यवस्था बनाकर रखने के लिए आपको कुछ इम्पॉर्टेंट फैसले भी लेने होंगे और यकीन मानिए आप उसमें काफ़ी हद तक कामयाब भी होंगे। कोई राजनीतिक सहायता मिलने से आपका जो रुका हुआ काम है वो भी पूरा हो सकता है। संबंधों के प्रति ज़रा व्यवहारिक दृष्टिकोण रखना ज़रूरी है। आर्थिक रूप से कुछ उलझने जो हैं और समस्याएं जो हैं वो बढ़ सकती हैं। कोई भी फैसला बहुत ही ज़रा सोच समझ कर लीजिएगा। आपको कोई नज़दीकी संबंधी आपकी भावनाओं का नाजायज़ फ़ायदा उठाने की कोशिश भी कर सकता है आज के दिन, तो इसलिए आपको ज़रा सोच समझ कर रहना चाहिए। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बिजनेस और कैरियर की। आज व्यवसायिक क्षेत्र में आपको आपके द्वारा जो लिया गया कोई जो फैसला है वो बेहतरीन साबित होने वाला है। इनकम के जो स्रोत हैं उनमें बढ़ोतरी नज़र आने वाली है। नौकरी पेशा लोगों को भी कोई नई उपलब्धि हासिल हो सकती है, इसलिए मन लगाकर ज़रा कार्य को कंप्लीट कीजिएगा। मीडिया क्षेत्र से जुड़े हुए लोग हैं उनके काम का विस्तार होता नजर आएगा। जनसंपर्क बढ़ने की आवश्यकता होगी और खुद होकर अवसर की खोज करें। आपको खुद जो है थोड़ी बहुत जो है मेहनत जो है करनी होगी। साथ ही में आज नौकरी पेशा लोगों को अपने कार्य के प्रति उचित योगदान देने की वजह से तरक्की के अवसर भी बनने वाले हैं। कमीशन से रिलेटेड व्यवसाय भी फायदेमंद रहेंगे। साझेदारी के जो कार्य हैं उनको उसमें अपने पार्टनर के साथ संबंधों में पारदर्शिता भी बनाकर रखनी होगी।
इसी के साथ ही युवाओं को करियर से रिलेटेड फैसला लेते समय आर्थिक लक्ष्य को भी आपको जो है वो ध्यान में रखना होगा, ये बात बहुत ज़रूरी है। आप अपने कार्य को करते हुए धैर्य रखते हैं, पर आज आप में अधिकार की भावना रहेगी। आपको ये एहसास करने की ज़रूरत है कि चीज़ें अपनी गति से आगे चलेंगी और ज़्यादा पाने की चाह आपको पीछे की ओर भी धकेल सकती है। आप में हमेशा धैर्य की भावना रही है और हमेशा से निर्धारित रास्तों की तरफ आप आगे बढ़ते रहे हैं। आपको ये याद करने की ज़रूरत है कि क्यों आप इस पथ पर आगे की ओर बढ़ रहे थे और उसी पथ पर आगे बढ़ते रहे। थोड़ी सी चीज़ों की आपको संभाल करनी है, बाकी जो करियर का जो दिन है वो बहुत ही बढ़िया रहेगा। इसके साथ ही अब आगे बढ़ लेते हैं और बात कर लेते हैं आज की जो है लव लाइफ के बारे में। लव लाइफ कहती है कि किसी व्यक्ति के प्रति बढ़ते हुए आकर्षण को रिलेशनशिप में परिवर्तन करने के लिए आप काफ़ी ज़्यादा प्रयत्न करने वाले हैं और ये प्रयत्न जल्दी ही सफल भी हो सकता है। पति पत्नी में आपसी सामंजस्य मधुर भी बनता नजर आएगा। पुराने फ्रेंड्स के साथ जो है काफ़ी अच्छी यादें जो है वो ताज़ा हो सकती हैं, मिल सकते हैं आप एक दूसरे से। रिलेशनशिप के प्रति सकारात्मकता जो बढ़ी बढ़ती नजर आएगी, लेकिन लव रिलेशनशिप में अब प्रेम संबंधों को आप ज़्यादा ध्यान भी नहीं देने वाले कुछ लोग। परिवारजनों के साथ किसी धार्मिक आयोजन में उचित समय स्पेंड हो सकता है। घर का जो वातावरण है वो भी बहुत ही पॉजिटिव होता हुआ नजर आने वाला है। आज आप भावुक और प्रेम से ओतप्रोत रहेंगे। आप अपने साथी के साथ एक बहुत ही गहन संबंध अनुभव कर रहे हैं। आप दोनों एक दूसरे के साथ का आनंद भी ले सकते हैं। आज का दिन एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करने का दिन है। हर रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए उसे कुछ समय देना ही पड़ता है ताकि वो जो है सही तरह से फले और फूले। ऐसा ना करने पर बहुत जल्द ही ख़त्म हो सकता है आपका रिश्ता। तो आपको जो है समय देना चाहिए, एक दूसरे की बातों को समझना चाहिए और हाँ, अपने मित्र और परिवार से भी मिलें, क्योंकि उन्हें आपकी ज़रूरत है। कहीं उन्हें ये ना फील हो कि आप उनको इग्नोर कर रहे हैं, तो इस बात का भी ध्यान रखना होगा। अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के स्वास्थ्य के। स्वास्थ्य कहता है कि स्वास्थ्य तो ठीक रहेगा, ज़्यादा व्यस्तता की वजह से बिजी काफ़ी रहेंगे तो थकान तो होगी ही, तो आपको आराम करने की ज़रूरत है। यूरिन इन्फेक्शन की थोड़ी तकलीफ हो सकती है। आपको जो है मिर्च मसाले वाली चीज़ें और जंक फूड अवॉइड करनी होगी। घर का खाना खाएं, कम मिर्च वाला खाना खाएं और हो सके तो लाल मिर्च की बजाय आप हरी मिर्च, काली मिर्च का उपयोग करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। वर्तमान वातावरण से अपना बचाव रखने के लिए आपको स्वास्थ्य संबंधी सावधानी खुद अपनानी होगी और जितना हो सके आप ज़्यादा सफ़र मत करें, कोशिश करें कि आप घर में ही रहें। साथ ही में आज मांसपेशियों में खिंचाव और बदन दर्द की तकलीफें भी कई लोगों को जो है वो होती नजर आने वाली है।
आप पिछले कुछ दिनों को काफ़ी व्यस्त और कार्यक्रम से काम कर रहे हैं, जैसा मैंने शुरुआत में कहा कि बिज़ी रहेंगे और अब समय आ गया है कि आप व्यवस्थित हो जाएँ। आज आप तुलनात्मक रूप से आराम के मूड में रहेंगे, लेकिन तब भी कोशिश करें कि आज अपना जो समय देकर अपने सभी मामलों को व्यवस्थित कीजिए और आने वाले दिनों में सभी चीज़ें उलझती नज़र आएँगी अगर आपने ऐसा ना किया तो। इसलिए पहले ही स्थिति को काबू में कर रहे हैं, कीजिए ताकि स्थितियाँ आपके हाथ में रहें जैसा आप चाहते हैं। तो ये बात की हमने स्वास्थ्य की और अंत में बात कर लेते हैं आज की जो है विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय ये कहता है कि आज आपको जो है अपनी पुरानी चीज़ें किसी को देनी चाहिए जिनको ज़रूरत है और साथ ही में अगर आप ये सब चीज़ें किसी को ना बताकर करें तो ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। तो दोस्तों, ये बहुत ही सिंपल सा उपाय मैं बताती हूँ, आप ज़रूर कीजिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। धन्यवाद।